सो हेलो एंड welcome दोस्तों। आ, ये जो वीडियो है RVUNL Rajasthan के स्टैटिक जीके का जो पार्ट है दोस्तों, आप लोगों को काफ़ी सारे लोगों को स्टैटिक जीके में परेशानी हो रही थी और मैंने आपको सीधा सोल्यूशन नहीं बताया। आप जितने क्वेश्चन हो सकते हैं वो क्वेश्चन कीजिए। तो यहाँ ये जो वीडियोस है मैंने पहले अपलोड की थी, बट मैं आपके लिए दोबारा अपलोड कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को नॉलेज हो सके, क्योंकि कई लोगों को ये वीडियोस नहीं मिल रही थी। अब आपको क्या करना है, बस इन वीडियोज़ को देखना है, क्वेश्चन सुनने हैं और आंसर उसके आपको याद करने हैं। ऑप्शन वाइज ये रखा है। अगर आप लोगों को इसकी PDF चाहिए तो जो इस वीडियो के जितने भी क्वेश्चन है जहाँ पर अवेलेबल है, मैं उस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप बस पूरी वीडियो देखिए, वीडियो को एंजॉय कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनको भी जीके में हेल्प हो सके।
सो हेलो एंड welcome दोस्तों, कैसे आप सब? स्वागत है आप सबका हमारी नई वीडियो में। दोस्तों आप सभी को पता है कि Rajasthan संबंधी जो एग्ज़ाम है यानी कि पटवार पुलिस शिक्षक आरएएस भर्ती की तैयारी हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं। दोस्तों लॉकडाउन के बाद आपके काफ़ी सारे एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो उस सभी की तैयारी के लिए आप अभी से स्टार्ट कर दीजिए। I hope आपने काफ़ी सारे टॉपिक पढ़ लिए होंगे। अगर आपने वो टॉपिक पढ़ लिए तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन जरूर करके देखें, इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। तो दोस्तों उन्हीं क्वेश्चन के रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन की सीरीज़ लेकर आए हैं। हमारे लगभग अभी तक आठ क्लासेस कंप्लीट हो चुके हैं दोस्तों, ये हमारी नवी क्लास है। आठ क्लासेस में हमने काफ़ी सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन कर लिए दोस्तों। अगर आप वो क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं तो आपको किसी भी एग्जाम में उन टॉपिक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो एक बार उन वीडियोस को जाके जरूर देखें, उन सभी के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और दोस्तों आज की जो हमारी वीडियो है वो है Rajasthan के एकीकरण से संबंधित टॉप प्रश्न करने वाले हैं। सारे ओवरऑल जो क्वेश्चन है Rajasthan के एकीकरण से संबंधित सात चरणों में हमारा एकीकरण हुआ था। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हमारा पूरा Rajasthan बनकर तैयार हुआ था। तो इससे संबंधित जितने भी प्रश्न होंगे दोस्तों वो आज की वीडियो में हम लोग कवर कर लेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले चाहूँगा जितने भी दोस्त चैनल पर नए हैं या फिर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और अगर आपको किसी भी पॉइंट पे वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें। सबसे देखिए हमारे पास दोस्तों सबसे जो हमारा पहला प्रश्न है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो देखिए दोस्तों सबसे जो नवीन है वो झालावाड़ है, ये बिल्कुल सही है। सबसे प्राचीन रियासत मेवाड़ है, ये भी बिल्कुल सही है। और मुस्लिम रियासत जो Rajasthan में एकमात्र थी टोंक थी, और भारत में सिर्फ दो मुस्लिम रियासतें हुआ करती थी, पालनपुर गुजरात और टोंक Rajasthan. यही दो मुस्लिम रियासतें हुआ करती थी आज़ादी से पहले। तो इसका दोस्तों आंसर होगा हमारा कोई नहीं, क्योंकि ये तीनों ही सही हैं। राज्य की किस रियासत ने स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाया? तो दोस्तों राज्य की एकमात्र रियासत थी जिसने पहला स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाया था वो थी अलवर, क्योंकि इस पर आरोप था इन्होंने गांधी जी की हत्या की थी। अगला प्रश्न है सुमेलित कीजिए। तो दोस्तों इसमें देखते हैं अलग अलग ठिकाने दे रखे हमें और अलग अलग ठिकानों के हमें बताने कि उनका ठिकानेदार कौन था। जो नीमराना जो आपका ठिकाना था दोस्तों अलवर में था, इसके ठिकानेदार थे हमारे राजेंद्र सिंह। अगला है दोस्तों लावा ठिकाना जो कि जो, जो जयपुर में था, इसके ठिकानेदार थे वंशदीप। और कुशलगढ़ ठिकाना था उसके थे हमारे हरेंद्र सिंह जी। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बी सी है, यानी कि सा। वृहद Rajasthan में कितनी रियासतें व ठिकाने शामिल थे? दोस्तों मैं आपको बता दूं वृहद Rajasthan चतुर्थ चरण था। यहाँ पर जो टोटल रियासतें थी वो चौदह थी और ठिकाना था एक, यानी कि जो पहला जो ठिकाना इसमें शामिल हुआ था वो था दोस्तों हमारा लावा जयपुर ठिकाना।
सो अगर हम ओवरऑल बात करें दोस्तों, इसका आंसर नहीं होगा क्योंकि आपका जो दूसरा संघ था Rajasthan संघ, वहाँ पर भी कुशलगढ़ ठिकाना मिला लिया गया था, जो आपका मेन कुशलगढ़ ठिकाना था। अलवर का नीमराना ठिकाना और बांसवाड़ा का जो आपका ठिकाना होता है दोस्तों, वो मिला लिए गए थे। तो कुल मिला के यहाँ पे चौदह रियासतें व दो ठिकाने थे। Rajasthan के लिए सबसे पहले राजपूताना शब्द का प्रयोग किया हमारे जेम्स टोड जी ने, सबको पता है। Rajasthan के इतिहास का पितामह यानी कि जो Rajasthan का डीपली इतिहास किसी ने लिखा है तो वो है हमारे टोड यानी कि जेम्स टोड। Rajasthan के पूर्ण एकीकरण के समय Rajasthan का मुख्यमंत्री कौन था? यानी कि जब Rajasthan का पूर्णतः एकीकरण हो चुका था उस समय जो Rajasthan के मुख्यमंत्री थे वो कौन थे दोस्तों? मोहनलाल सुखाड़िया जी, जो कि मेवाड़ रियासत से संबंधित थे। Rajasthan की पहली रियासत कौन सी थी जिसने रियासती विलय पत्र पर 7 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हस्ताक्षर कर दिए? दोस्तों जो रियासती विभाग बनाया गया था जिसके अध्यक्ष बनाए गए थे हमारे सरदार पटेल जी, तो वो 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को स्थापित किया गया था और 7 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को सर्वप्रथम हस्ताक्षर करने वाले बीकानेर रियासत के राजा शार्दुल सिंह थे। देसी रियासतों के मसले को हल करने के लिए 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को किसके नेतृत्व में रियासती विभाग का गठन किया गया? तो दोस्तों किसके नेतृत्व में किया गया था आप सबको बता दिया मैंने, सरदार वल्लभ भाई पटेल के इतिहास सानिध्य में ये गठन किया गया। अगला है Rajasthan एकीकरण के तीसरे चरण का नाम क्या है? दोस्तों पहला चरण मत्स्य संघ था, दूसरा Rajasthan संघ था और तीसरा संयुक्त Rajasthan था। तो इसका उत्तर हो जाएगा संयुक्त Rajasthan. Rajasthan के एकमात्र महाराजा प्रमुख थे। दोस्तों जो हमारा तृतीय चरण हुआ था जब मेवाड़ को भी हमारे Rajasthan संघ में जोड़ लिया गया था और वो संयुक्त Rajasthan संघ बना था। इसके बाद क्या हुआ था, चतुर्थ चरण में जब जयपुर, जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर इन सब रियासतों को जोड़ा गया तो जयपुर के महाराजा ने बोला कि मुझे राज प्रमुख का पद चाहिए और शारद जो हमारे मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह थे उनको पहले ही वादा किया जा चुका था कि आपको जीवन भर महाराज उपराज प्रमुख का राज प्रमुख का पद दिया जाएगा। अब समस्या थी तो इसीलिए एकमात्र राजा जो थे चतुर्थ आपका जो चरण था, चतुर्थ चरण में एक नया पद दिया गया जो था दोस्तों महाराज प्रमुख। राज प्रमुख से भी ऊपर एक पद दिया गया महाराज प्रमुख, और उस समय जो महाराज प्रमुख बनाए गए थे वो थे मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह। एकमात्र सिर्फ ये चौथी चरण में ही बनाया गया था और सिर्फ एक ही व्यक्ति था जो इस पद पर रहे, मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह। मत्स्य संघ का Rajasthan में विलय किस चरण में हुआ? तो दोस्तों मत्स्य संघ था हमारा पहला संघ था, सबसे पहले हुआ था और ये हुआ था हमारा 18 अप्रैल 1938 को। ये तो गलत है, मत्स्य संघ सबसे पहला था दोस्तों। इसका जो देखिए आप इसका क्वेश्चन भी गलत तरीके से दे रखा है, इसका आंसर गलत है दोस्तों। जो एक्चुअल में है 18 मार्च को, 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ इसका विलय हुआ था। तो ये इधर ऑप्शन में नहीं दे रखा है, बट आप ध्यान रखें 18 मार्च 1948 को हुआ था। अगला है चतुर्थ चरण में जयपुर, जैसलमेर, जोधपुर और बीकानेर रियासतों का विलय Rajasthan में कब हुआ? जो हमारा चतुर्थ चरण था दोस्तों वो हुआ था 18 मार्च
अठारह अप्रैल को तो दोस्तों तृतीय चरण हुआ था हमारा। चतुर्थ चरण की जो डेट दे रखी है तीस मार्च उन्नीस सौ उनपचास दे रखी है दोस्तों। तीस मार्च उन्नीस सौ पचास को हमारा तृतीय चरण हुआ था, चतुर्थ चरण हुआ था, ध्यान रखेंगे। अगला है एकीकरण कितने चरण में हुआ? जो Rajasthan का एकीकरण है कुल मिला के कितने चरण में हुआ था? तो Rajasthan का एकीकरण जो हुआ था सात चरण में हुआ था। तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है, यानी कि कोई नहीं। अब Rajasthan के एकीकरण में समय कितना लगा था दोस्तों? तो Rajasthan का एकीकरण प्रारंभ हुआ था अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस से लेके एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन तक। तो टोटल जो हमारा वर्ष, जो समय हम कह सकते हैं कि कितना समय लगा था, वो था आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। देखिए सिर्फ एक ही ऑप्शन है, आठ वर्ष सात माह चौदह दिन, कई जगह पंद्रह दिन भी दे रखा होता है दोस्तों, वो गलत ऑप्शन हो जाएगा। अगला है Rajasthan के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? टीकाराम पालीवाल, हीरालाल शास्त्री, मोहनलाल सुखाड़िया, मानसिंह द्वितीय। तो पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को प्रधानमंत्री के पद को समाप्त कर दिया गया था दोस्तों। तो जब चतुर्थ चरण में हमारे प्रधानमंत्री जो प्रधानमंत्री बनाया गया था वो हीरालाल जी शास्त्री थे। उसके बाद जब सी प्रधानमंत्री के पद को हटाकर सी चीफ मिनिस्टर का पद दे दिया गया, तो इन्हीं को और भारत का प्रथम Rajasthan का सीएम बनाया गया था, ध्यान रखेंगे। Rajasthan के एकीकरण के किस चरण में प्रधानमंत्री के पद को समाप्त कर मुख्यमंत्री पद का सृजन किया गया था? तो Rajasthan एकीकरण का जो पंचम चरण था दोस्तों, वहाँ पे प्रधानमंत्री के पद को समाप्त करके सीएम का पद लाया गया था। तो इसका उत्तर हो जाता है पंचम चरण में। अगला क्वेश्चन देखिए, किस रियासत के प्रधानमंत्री पर गांधी जी की हत्या के षड्यंत्र में शामिल होने के आरोप के कारण भारत सरकार को हस्तक्षेप करना पड़ा, वह रियासत का विलय कर लिया गया? तो आपको इसका उत्तर तो पहले ही मिल चुका है, अलवर, जब हमने पहला से दूसरा क्वेश्चन किया था। अब दोस्तों इस क्वेश्चन की व्याख्या करते देखिए, अलवर के शासक ने हिंदू महासभा को अधिक महत्व देते हुए डॉक्टर एन वी खरे को प्रधानमंत्री नियुक्त कर दिया। डॉक्टर खरे कांग्रेस के विरोधी थे। गांधी जी की हत्या के बाद के छानबीन से यह बात सामने आई कि उनके हत्यारे किसी न किसी रूप से अलवर से जुड़े हुए हैं और उनकी हत्या का षड्यंत्र अलवर में ही रचा गया था तथा डॉक्टर खरे इसके पीछे सक्रिय था, यानी कि डॉक्टर खरे को जो प्रधानमंत्री बनाया गया उनके ऊपर शक हो गया। तो डॉक्टर खरे की नियुक्ति तथा गांधी जी की हत्या ने भारत सरकार को अलवर राज्य में हस्तक्षेप करने, हस्तक्षेप करने का अवसर प्रदान किया तथा भारत सरकार ने उसके प्रशासन को अपने अधीन कर लेने का निश्चय किया। भारत सरकार ने वीपी मेनन को परिस्थितियों का अध्ययन हेतु अलवर भेजा। मेनन ने सुरक्षा सुझाव से डॉक्टर खरे को पद से हटा दिया गया तथा सी एन वेंकटाचार्य को प्रशासक के रूप में नियुक्त किया गया। तो ये क्वेश्चन भी आता है कि अलवर में किस, अलवर के जो हमारे रियासत आती है दोस्तों, जब आप प्रजामंडल पढ़ेंगे अलवर का, तो वहाँ पे जवाहरलाल नेहरू ने मेनन को भेजा और वहाँ पे उन्होंने डॉक्टर खरे को पद से हटा दिया और उसकी जगह पे सी एन वेंकटाचार्य को वहाँ का प्रशासक नियुक्त किया। तो देखिए अपना इस एक्सप्लेनेशन भी काफ़ी अच्छी हो गई और इससे आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगला प्रश्न है, कितनी देसी रियासतों के एकीकरण से आधुनिक Rajasthan का निर्माण हुआ? तो दोस्तों रियासतों की बात करें तो 19 देसी रियासतें थी, तीन ठिकाने थे, नीमराना, कुशनगढ़, लावा और एक केंद्र शासित प्रदेश था अजमेर और मेरवाड़ा।
अगला एक क्रमशः संयुक्त Rajasthan और वृहत Rajasthan के उद्घाटनकर्ता कौन थे? संयुक्त Rajasthan दोस्तों तृतीय चरण था, जहाँ पर हमारे जवाहरलाल नेहरू जी ने इसका उद्घाटन किया था, और चतुर्थ चरण के अंदर हमारे वल्लभ भाई पटेल जी आए थे, जिसे कि वृहत Rajasthan के नाम से जानते हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू तृतीय चरण के और सरदार वल्लभ भाई चतुर्थ यानी कि वृहत Rajasthan के उद्घाटनकर्ता के रूप में जाने जाते हैं। अगला है Rajasthan संघ के निर्माण के समय किस देश की शासक ने अपनी रियासत के विलय पत्र पर हस्ताक्षर करने पर यह कहा कि मैं अपनी डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ? तो कौन से दोस्तों? महारा बांसवाड़ा के महारावल चंद्रवीर, धौलपुर के महाराजा उदयभान, कोटा के महाराजा भीम सिंह या मेवाड़ महाराणा भूपाल सिंह। तो ये जो व्यक्ति थे दोस्तों मा बांसवाड़ा के महारावल चंद्रवीर सिंह थे। इन्होंने विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते हुए कहा मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, किस रियासत के शासक द्वारा विलय से पूर्व भारत विरोधी तथा पक्षपात नीतियों को अपनाते हुए 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाया गया तथा समझौते के विरुद्ध अस्त्र शस्त्र निर्माण का कारखाना स्थापित किया गया? तो ये थे दोस्तों हमारा, इसका उत्तर हो जाता है भरतपुर। अब मैं आपको बताता हूँ भरतपुर कैसे है कि भरतपुर के महाराजा ने 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाया, वह अपने राज्य के समाचार पत्रों को राष्ट्रीय नेताओं की आलोचना करने की इजाज़त दे दी थी। अब जो हमारे जानबूझकर इन्होंने अब मुसलमानों को सताने की नीति भी अपनाई थी। राज्य में अस्त्र शस्त्र निर्माण का कारखाना स्थापित किया। ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि भरतपुर राज्य किसने अस्त्र शस्त्र कारखाने का कानून के विरुद्ध जाकर स्थापन किया, तो वो आएगा भरतपुर। फिर ये अस्त्र शस्त्र जाटों और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ताओं के बीच बांटे गए तथा इस तरह राज्य में सांप्रदायिक गतिविधियों में भाग लिया। जाटों का पक्ष लेते हुए कई अन्य जातियों के प्रति अच्छा रवैया नहीं अपनाया गया। सैनिकों को नियंत्रित व अनुशासित करने में असफल रहे। राजनीतिक अस्थिरता तथा तनाव के कारण भरतपुर के महाराजा को फरवरी 10 1948 को दिल्ली बुलाया गया तथा सुझाव दिया गया कि वे भरतपुर राज्य का प्रशासन भारत सरकार के अधीन कर दें। फिर 14 फरवरी 1948 को राय बहादुर सूरजमल के नेतृत्व में राज्य के मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दे दिया तथा एस एन सप्रू को भारत भरतपुर राज्य का प्रशासक बनाया गया। तो ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि 14 फरवरी को किसे भारत का भरतपुर का प्रशासक बनाया गया, वो थे एस एन सप्रू। बाद में भरतपुर के शासक को आरोप मुक्त कर दिया गया और ये ही पहले भरतपुर में मिलने जो हमारे Rajasthan में विलय हुआ था मत्स्य संघ, वहाँ पे भरतपुर ही पहली रियासत थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, किस रियासत के शासक ने भोपाल के नवाब की रुको और देखो नीति का विरोध किया? तो जो वो शासक थे दोस्तों हमारे बीकानेर के शार्दुल शासक थे कि रुको और देखो नीति कैसे, देखिए देसी शासकों में संविधान सभा में प्रवेश के प्रश्न पर मतभेद था। बीकानेर के शासक शार्दुल सिंह ने भोपाल के नवाब की रुको और देखो नीति का विरोध किया। उन्होंने इस नीति को आत्मघाती बताया तथा देसी शासकों को रियासतों में उत्तरदायी सरकारों की स्थापना की आवश्यकता पर बल दिया।
इस राजनीतिक परिस्थिति पर जादुई असर पड़ा तथा नरेंद्र मंडल की स्थायी समिति ने कई शासकों ने त्यागपत्र भी दे दिया था। तो बीकानेर के शार्दुल सिंह ने नवाब की रुको और देखो नीति को विरोध करा। अगला प्रश्न है बी, ये हमारे शार्दुल सिंह बीकानेर। अगला प्रश्न है, Rajasthan के एकीकरण के किस चरण के निर्माण दिवस पर Rajasthan दिवस मनाया जाता है? तो जो हमारा चतुर्थ Rajasthan का एकीकरण हुआ था तीस मार्च उन्नीस सौ उनपचास को, उसी दिन Rajasthan का राज, Rajasthan दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, कोटा के महाराव भीम सिंह कौन से संगठन का गठन चाहते थे? अब देखिए कोटा है तो सिर्फ एक ही आंसर हो सकता है, हाड़ौती संघ का गठन चाहते थे। अगला है, लावा व कुशलगढ़ ठिकानों को किस चरण में Rajasthan में एकीकृत किया गया? तो दोस्तों लावा और कुशलगढ़ जो दोनों ठिकाने हैं उनको अगर आप माने कंबाइंड तरीके से माना जाए, देखिए कि कौन से चरण में एकत्रित हुए थे। सबसे पहले देखिए प्रथम चरण में नीमराणा संघ था, वो दोस्तों विलय कर लिया गया था। द्वितीय संघ में जब बांसवाड़ा को जोड़ा गया तो बांसवाड़ा के साथ कुशलगढ़ ठिकाना था वो भी आ गया था। उसके बाद दोस्तों तृतीय चरण हुआ जिसमें मेवाड़ जोड़ा। चतुर्थ चरण में दोस्तों एक्चुअली में हमारा क्या जोड़ा था, लावा ठिकाना जो जयपुर तक का वो जोड़ा गया। तो एक्चुअली अगर इसका आंसर माना जाएगा तो वो होगा दोस्तों चतुर्थ चरण में। चतुर्थ चरण में पहले से ही कुशलगढ़ तो जुड़ा हुआ था और लावा ठिकाने को भी जोड़ लिया गया था, तो इसका सही उत्तर माना जाएगा, इसको आप हटा दीजिए, चतुर्थ चरण इसका सही उत्तर होगा। स्वतंत्रता के समय Rajasthan किस श्रेणी का राज्य था? दोस्तों जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ था यानी कि एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को जब पूरा सब कुछ हमारा जिला राज, राज्य बन गया था, उस समय बी क्लास यानी कि ब श्रेणी का हमें दर्जा प्राप्त हुआ था। मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री शोभाराम कुमावत संबंधित थे। तो शोभाराम जी कुमावत थे वो अलवर प्रजामंडल के प्रमुख नेता भी थे और शोभाराम कुमावत जी को मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री बनाया गया था। अलवर को ही उस समय दोस्तों जो रियासत शामिल हुई थी स्टार्टिंग में चार, उसमें थी हमारी अरवल, भरतपुर, करौली और धौलपुर। अगला प्रश्न है, किस समिति की सिफारिश पर मत्स्य संघ को वृहत Rajasthan में शामिल किया गया? तो दोस्तों जब चतुर्थ चरण में वृहत Rajasthan बन गया तो जो पांचवा चरण हुआ था उसमें मत्स्य संघ को वृहत संघ में शामिल करके उसे दूसरे संघ का नाम दे दिया गया था। अब कौन सा वो समिति थी जिसने उन्हें प्रेरित किया कि आप इसमें शामिल हो जाइए? तो वो थी दोस्तों शंकर राव देव समिति, जिसने वृहत संघ को मत्स्य संघ के साथ जोड़ दिया और उसे संयुक्त वृहत संघ बना दिया, या आप विशा, विशाल भी हो सकता है, बहुत बड़ा हो गया था उसके बाद। अगला है, माउंट आबू के Rajasthan में विलय के में निम्न में से किसका महत्वपूर्ण योगदान था? जब माउंट आबू था जो सबसे लास्ट में सातवें चरण, सातवें चरण के अंदर विलय किया गया था, तो उस समय कौन से ऐसे लोग, कौन सा व्यक्ति था जिसने कि बहुत ज़्यादा अहम भूमिका निभाई थी? माणिक्यलाल वर्मा, गोकुल लाल असावा, गोकुल भाई भट्ट या शोभाराम कुमावत। तो इसका आंसर हो जाता है दोस्तों गोकुल भाई भट्ट। अठा नवंबर आठ उन्नीस सौ अड़तालीस को एक समझौते के अंतर्गत सिरोही को तो केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। सरदार पटेल ने चतुराई से सिरोही राज्य का विभाजन कर दिया तथा जिसके अनुसार आबू रोड और दिलवाड़ा के एरिए को तो दोस्तों शामिल कर लिया, आबू रोड और दिलवाड़ा के एरिए को छोड़कर बाकी सब कुछ छठे चरण में सिरोही राज्य तो था शामिल कर लिया गया। और बाद में गोकुल भाई भट्ट ने और बलवंत सिंह मेहता ने इसमें महत्वपूर्ण भागीदारी निभाई और पूरा माउंट आबू को भी अपने अंदर ले लिया सातवें चरण में।
निम्न में से कौन सी रियासत ठिकाना केंद्र शासित प्रदेश Rajasthan के एकीकरण के प्रथम चरण में सम्मिलित हो गया था? तो वो कौन सा ठिकाना था या तो देखिए दोस्तों मैंने आपको बता दिया, अलवर राज्य जो था, अलवर रियासत प्रथम चरण में हो गई थी और नीमराना ठिकाना अलवर का ही था, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाता है नीमराना। निम्न में से कौन सा एक पूर्व Rajasthan संघ में शामिल नहीं था? तो दोस्तों पूर्व Rajasthan नहीं, इसे Rajasthan संघ ही मान लिया, पूर्व लिख देते हैं कई बार। Rajasthan संघ में कौन सा शामिल नहीं था? उदयपुर। उदयपुर दोस्तों हमारे तृतीय चरण के अंदर आया था जब संयुक्त Rajasthan संघ शामिल किया गया था, यानी कि जो शुरू की नौ रियासतें थी और उसके बाद हमारा दसवीं जो रियासत बनाई गई थी, दसवीं रियासत थी मेवाड़, उसे जोड़ा गया था संयुक्त Rajasthan संघ के लिए। चलिए अगला है, Rajasthan एकीकरण प्रक्रिया में सिरोही को Rajasthan में किस चरण में शामिल किया गया? तो सिरोही जो है छठे चरण में शामिल हो गया था, मगर उसमें देलवाड़ा और माउंट आबू का एरिया छोड़ दिया गया था। अगला प्रश्न है, किसके आग्रह पर Rajasthan के एकीकरण के प्रथम चरण में सम्मिलित रियासतों को मत्स्य संघ का नाम दिया गया? तो मत्स्य संघ जो नाम दिया गया था वो था दोस्तों के एम मुंशी के कहने पर नाम दिया गया था। अगला प्रश्न है, दो क्षेत्रों के विलय के साथ उन्नीस सौ छप्पन में Rajasthan का एकीकरण पूर्ण हुआ था, वो कौन से दो क्षेत्र थे जिसके साथ उन्नीस सौ छप्पन में Rajasthan का एकीकरण पूर्ण हुआ? आबू रोड, देलवाड़ा सिरोही का और अजमेर मेरवाड़ा एरिया। तो ये हो जाएगा अजमेर मेरवाड़ा दोस्तों एक केंद्र शासित प्रदेश भी था। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय Rajasthan में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत कौन सी मानी जाती है, जिसका कि हम कह सकते हैं कि क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा बड़ा था, वो कौन सी रियासत थी ये बताना है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से दोस्तों एक रियासत बड़ी थी, मारवाड़ रियासत। भारत संघ में अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले Rajasthan के प्रथम शासक कौन थे? ये दोस्तों हमारा हो चुका है बीकानेर के शार्दुल सिंह प्रथम। माउंट आबू को Rajasthan में औपचारिक रूप से कब शामिल किया गया? तो दोस्तों माउंट आबू आपका कब आया था? सबसे लास्ट में, यानी कि उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। अगला प्रश्न है, अठारह अप्रैल उन्नीस सौ चौवालीस को संयुक्त Rajasthan का उद्घाटन किसने किया? तो संयुक्त Rajasthan यानी कि दोस्तों तृतीय चरण, तृतीय चरण में हमारे आए थे जवाहरलाल नेहरू जी। निम्नलिखित में से किसे मत्स्य संघ का राज्य प्रमुख नियुक्त किया गया? मत्स्य संघ दोस्तों प्रथम चरण था, इस समय अलवर को राजधानी बनाया गया और अलवर के ही जो राजा थे उनको राजप्रमुख बनाया गया। तो इसका सही उत्तर हो जाता है दोस्तों अलवर। जी दोस्तों अलवर को राजधानी बनाया गया, मगर जो मत्स्य संघ का राजप्रमुख दोस्तों सॉरी धौलपुर के महाराजा उदयभान सिंह जी को बनाया गया था, सॉरी गलती हो गई, धौलपुर के महाराजा उदयभान सिंह को वहाँ का राजप्रमुख बनाया गया और अलवर को राजधानी बनाया गया था। संयुक्त Rajasthan जो Rajasthan संघ में मेवाड़ के विलय से अस्तित्व में आया का उद्घाटन किसने किया? अब संयुक्त Rajasthan का उद्घाटन किसने किया दोस्तों? वही तृतीय चरण का आ गया जवाहरलाल नेहरू। मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया था? मत्स्य संघ का जो प्रधानमंत्री दोस्तों शोभाराम कुमावत जी को बनाया गया था, ये अलवर से ही थे।
Rajasthan का एकीकरण एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को पूर्ण हुआ। दोस्तों काफ़ी बार हमने पढ़ लिया है तो ये क्वेश्चन आपको आना चाहिए। मत्स्य संघ की राजधानी मैंने अभी भी बताया, मत्स्य संघ की राजधानी अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली में से किसे बनाया गया? अलवर को मत्स्य संघ की राजधानी बनाया गया। धौलपुर के राजा उदयभान सिंह को वहाँ का राज प्रमुख बनाया गया। करौली के महाराज को वहाँ का उपराज प्रमुख बनाया गया और उसके गणेशपाल सिंह जी। और दोस्तों भरतपुर, अब भरतपुर में क्या होता है दोस्तों, भरतपुर के लोहागढ़ किले में ही मत्स्य संघ की राजधानी का उद्घाटन किया गया था एन वी गाडगिल द्वारा। Rajasthan निर्माण के तृतीय चरण का उद्घाटन जवाहरलाल नेहरू द्वारा किया गया था। रिपीटेड क्वेश्चन है। स्वतंत्रता के पश्चात Rajasthan के पहले एवं एकमात्र प्रधानमंत्री कौन बनाए गए? तो जब एक हमारा जो कहते हैं स्वतंत्रता पूरे हमारे तरीके से मिल गई थी, उसके पश्चात Rajasthan के प्रधानमंत्री कौन बना? तो हीरा लाल जी शास्त्री बने थे। अगला प्रश्न है, मत्स्य संघ का Rajasthan में विलय कब हुआ? तो सर्वप्रथम मत्स्य संघ का ही विलय हुआ था, जिसकी डेट दे रखी है दोस्तों अठारह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस। ये गलत डेट है दोस्तों, अठारह मार्च ऑप्शन में दे ही नहीं रखा यहाँ पे, अठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस इसका सही उत्तर होगा, ध्यान रखेंगे। पाँच जनवरी उन्नीस सौ उनपचास को भारत सरकार ने सिरोही का शासन प्रबंधन किसको सौंप दिया था? तो पाँच जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनपचास को सिरोही राज्य का जो प्रबंधन है वो बम्बई सरकार को सौंप दिया गया था। बृहत्तर Rajasthan यानी कि चतुर्थ चरण का उद्घाटन किसने किया? तृतीय चरण का उद्घाटन करने वाले हमारे थे जवाहरलाल नेहरू जी और चतुर्थ चरण का हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल ने उद्घाटन किया था। अगला प्रश्न है, Rajasthan निर्माण के प्रथम में मत्स्य संघ का नाम किसने सुझाव दिया? हम पहले ही आंसर हो चुका है दोस्तों, के एम मुंशी रिपीटेड क्वेश्चन है। 26 मई 1948 को किस समाचार पत्र के माध्यम से जोधपुर के राजा ने के पाकिस्तान में मिलने के इरादों का भंडाफोड़ किया? तो दोस्तों जो धौलपुर के हमारे राजा थे और टोंक के राजा थे वो पाकिस्तान रियासत में विलय करना चाहते थे, मगर इस बात का जो भांडाफोड़ किया गया था वो कौन से अखबार द्वारा किया गया था दोस्तों? रियासती अखबार था, उसके द्वारा इसका भांडाफोड़ किया गया। अजमेर मेरवाड़ा का Rajasthan में सबसे अंत में विलय हुआ था और वो था दोस्तों एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। आज़ादी के बाद जोधपुर के कौन से शासक अपनी रियासत को एक स्वतंत्र इकाई रखना चाहते थे? तो दोस्तों जोधपुर के वो शासक थे महाराजा हनुमान सिंह। मैं आपको बता दूं दोस्तों, भारत सरकार ने एक ऑप्शन दिया था कि जिसकी भी कमाई एक करोड़ से ज़्यादा है, कुछ राशि तय की थी लगभग एक करोड़, वो लोग अपनी अलग से रियासत बना के रख सकते हैं, मतलब अपना अलग से राज्य बना सकते हैं। और वो चार रियासत जो नो, जो इस पूरा जो एक कहते हैं ना कंडीशन थी उसको फुलफिल करते थे, वो थे बीकानेर, जोधपुर, जयपुर व उदयपुर। मगर जोधपुर के राजा एक ऐसे थे जिनको ये दिल की ख्वाहिश थी कि मैं पाकिस्तान में शामिल हो जाऊँ या फिर मैं अपना अलग से बना लूँ। तो इस क्वेश्चन को भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, जोधपुर के महाराजा हनुमान सिंह। अगला है, देसी राज्यों को आत्मनिर्णय का अधिकार प्राप्त हुआ, किस समय पर प्राप्त हुआ ये अपन को बताना है। तो ये प्राप्त हुआ दोस्तों भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा।
Rajasthan के एकीकरण की प्रक्रिया में सर्वप्रथम गठित क्या हुआ था? मत्स्य संघ को सर्वप्रथम गठित किया गया था, उसके बाद Rajasthan संघ, उसके बाद संयुक्त Rajasthan और उसके बाद बृहद Rajasthan. अगला प्रश्न है, अप्रैल 1948 को गठित संयुक्त Rajasthan के राजप्रमुख कौन बनाए गए थे? तो तृतीय चरण में संयुक्त Rajasthan में मेवाड़ ऐड हुआ था, तो मेवाड़ में उदय सिंह जी को संयुक्त Rajasthan में राजप्रमुख का पद दिया गया था, तो उदयपुर के राजा भूपाल सिंह। मत्स्य संघ का कौन सा राज्य जनता के बहुमत के आधार पर उत्तर प्रदेश के साथ विलीनीकरण के लिए तैयार था? तो दोस्तों मत्स्य संघ का जो राज्य था वो था धौलपुर, क्योंकि दोस्तों धौलपुर यूपी का बॉर्डर टच करता है, इसीलिए वहाँ पे जो भाषा की प्रधानता के आधार पर वहाँ के ज़्यादातर लोग चाहते थे कि उनका विलय यूपी में हो जाए। 1948 में मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया? तो 1948 में मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री शोभाराम कुमावत जी को बनाया गया था। गोकुललाल असावा जी को द्वितीय चरण में प्रधानमंत्री पद दिया गया था। तृतीय चरण में माणिक्यलाल जी वर्मा को और चतुर्थ चरण में हीरालाल जी शास्त्री को। देसी रियासतें जो 25 मार्च 1948 को गठित संयुक्त Rajasthan का हिस्सा नहीं थी, तो वो कौन सी देसी रियासत थी जो 25 मार्च 1948 को गठन हुआ था, उस समय संयुक्त Rajasthan का हिस्सा नहीं थी? ये बात कर रहे हैं द्वितीय चरण की। अब तृतीय चरण में बताइए कौन सा था? उदयपुर। ये दोस्तों संयुक्त नहीं, सिर्फ Rajasthan संघ आएगा। Rajasthan संघ का हिस्सा कौन सा नहीं था? उदयपुर राज्य नहीं था। बाकी बूंदी, प्रतापगढ़, छापरा ये सब उसके सदस्य बने थे। Rajasthan के राजनीतिक एकीकरण में टोटल कितना समय लगा था? आठ वर्ष सात में आप देखिए पंद्रह दिन दे रखा है, जो कि गलत होगा दोस्तों, यहाँ पे चौदह दिन होना चाहिए, ऑप्शन में गलत नहीं आना चाहिए। अगर ऑप्शन में गलत आता है फिर आप आठ वर्ष सात में पंद्रह दिन कर सकते हैं, बाकी एक्चुअली चौदह दिन है। मत्स्य संघ के निर्माण के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? मत्स्य संघ का निर्माण Rajasthan के एकीकरण का प्रथम चरण था, ये बिल्कुल सही है। मत्स्य संघ नाम के एम मुंशी द्वारा दिया गया, ये भी सही है। मत्स्य संघ के राज प्रमुख करौली के महाराज, तो ये दोस्तों गलत है क्योंकि कोटा के जो महाराज, धौलपुर के जो महाराज थे उदयभान सिंह, उनको बनाया गया था और मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री शोभाराम कुमार, ये सही। तो इसका सही ऑप्शन हो जाता है सी। 18 मार्च 1948 को मत देखिए, अब देखिए यहाँ पे डेट बिल्कुल सही बता रहे हैं, 18 मार्च 1948 को मत्स्य संघ की स्थापना की गई थी। उद्घाटन समारोह किस दुर्ग में होता? अभी मैंने आपको बताया लोहागढ़ दुर्ग, जो कि भरतपुर में है। Rajasthan के गठन के विभिन्न चरणों एवं उनके गठन की तिथियों का वर्तमान बताइए। अब देखिए सबसे पहला जो प्रथम चरण था वो 18 मार्च 1948 को, ये बिल्कुल सही है। अब कौन सा सम्मिलित नहीं वो बताना मैं एक्चुअली में। वर्तमान चरण एक, ये बिल्कुल सही है दोस्तों। संयुक्त वृद्धि यानी कि पांचवा चरण 15 मार्च 1948 और षष्ठम चरण जनवरी 1950, ये सही है दोस्तों, मगर ये गलत ऑप्शन है हमारा, 15 मार्च 1948 को नहीं होता, वो मई की डेट थी, इसलिए इसे गलत कर देते हैं। अजमेर के Rajasthan में विलय से पूर्व अजमेर की विधानसभा में कितने सदस्य थे? 28, 26, 30 या 32? तो विधानसभा में जो सदस्यों की संख्या थी दोस्तों 30 थी।
बटा पच्चीस कर दी गई है। मत्स्य संघ की राजधानी क्या थी? मत्स्य संघ जो हमारा था उसकी राजधानी थी दोस्तों अलवर। रिपीटेड क्वेश्चन है। संयुक्त Rajasthan का अप्रैल अठारह उन्नीस सौ अड़तालीस को किसने उद्घाटन किया? तो संयुक्त Rajasthan यानी कि दोस्तों तृतीय चरण जवाहरलाल नेहरू जी ने इसका उद्घाटन किया था। काफ़ी टाइम हो गया दोस्तों, जल्दी से हम लोग क्वेश्चन कर लेते हैं। Rajasthan के अजमेर विलय के समय वहाँ का मुख्यमंत्री किसे बनाया गया था दोस्तों? हरिभाई उपाध्याय वहाँ के मुख्यमंत्री थे। कहाँ के? Rajasthan के। मत्स्य संघ का कौन सा राज्य जनमत के बहुमत के आधार पर यूपी में विलय होना चाहता था? वो थे हमारा धौलपुर। 1948 में किसको मत्स्य संघ का राज प्रमुख बनाया गया दोस्तों? मत्स्य संघ का राज प्रमुख बनाया गया था कोटा के धौलपुर के उदयभान सिंह को। मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह किस वर्ष में Rajasthan के राजप्रमुख बने थे? 1948 ईस्वी में। Rajasthan का एकीकरण सात चरणों में संपूर्ण हुआ। एकीकरण Rajasthan के निर्माण में मत्स्य संघ में कौन कौन थे? अलवर, भरतपुर, धौलपुर व करौली। ये बिल्कुल सही ऑप्शन है। 25 मार्च 1948 को गठित Rajasthan संघ में निम्नलिखित देसी रियासतों का कौन सा समूह सम्मिलित नहीं था? तो वो कौन सा समूह था जो सम्मिलित नहीं था? देखिए, बात करें हम लोग Rajasthan संघ यानी कि द्वितीय चरण की। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है दोस्तों, कोटा बूंदी झालावाड़ शाहपुरा ये सम्मिलित थे। डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, टोंक भी सम्मिलित था। उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ दोस्तों नहीं, उदयपुर तृतीय चरण में हुआ था, इसलिए ये ऑप्शन गलत और यही ऑप्शन हमारा सही भी है। देसी रियासत जो 25 मार्च 1948 को गठित संयुक्त Rajasthan का हिस्सा नहीं थी तो उदयपुर रियासत थी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि हमें ध्यान रखना है। मत्स्य संघ का वृहत Rajasthan में विलय कब कर लिया गया? 15 मई उन्नीस सौ उनपचास को। मत्स्य संघ का राज प्रमुख दोस्तों ये पहले भी हो चुका है, उदयभान सिंह, काफ़ी बार रिपीटेड क्वेश्चन आ रहे हैं। वृहत Rajasthan का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? वृहत Rajasthan जो कि चतुर्थ चरण था उसका उद्घाटन सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। विलय पत्र पर हस्ताक्षर करके मैं अपने डेथ और रन पर साइन कर रहा हूँ, ये कहा था बांसवाड़ा के महारावल चंद्रवीर सिंह ने। अगला प्रश्न है, 25 मार्च 1948 को गठित संयुक्त Rajasthan का मुख्यमंत्री किसे बनाया गया था? यानी कि जो उसको सेकंड चरण था Rajasthan संघ बार बार संयुक्त कर दिया है यहाँ पे गोकुल भाई असावा थे हमारे। निम्न शहरों को Rajasthan के एकीकरण के समय स्थापित किया गया था, तो कौन कौन सी वो रियासतें थी जो इनके साथ जोड़ी गई थी करना है हमें। देखिए दोस्तों, भरतपुर जो था हमारा, वहाँ पर हमारा खनिज विभाग बनाया गया, कृषि विभाग बनाया गया था। जोधपुर में शिक्षा विभाग सही है, बीकानेर में दोस्तों कृषि विभाग और उदयपुर में खनिज विभाग बनाया गया था। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाता है वो देखिए, भरतपुर में हमारा कृषि विभाग था तो पहले का चौथे के हिसाब से ये है, और दा जो ऑप्शन हमारा उदयपुर में खनिज विभाग बनाया गया था तो हमारा हो जाएगा बा ऑप्शन इसमें सही है। भारत की आज़ादी के समय कितनी रियासतें थी? टोटल उन्नीस रियासतें थी, ये ऑप्शन हमारा सही है। मत्स्य संघ के अंतर्गत कौन सी राज्य सम्मिलित किए गए थे? अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली। मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री दोस्तों किसे नियुक्त किया गया था? शुभाराम कुमावत जी को। दो क्षेत्र कौन से थे? आबू रोड, देलवाड़ा, जिन्हें Rajasthan में अंतिम रूप में एकीकृत किया गया था। Rajasthan की किस रियासत को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का अजूबा कहा? तो वो कौन सी रियासत थी दोस्तों? जैसलमेर रियासत थी, जिसे जवाहरलाल नेहरू जी ने विश्व का आठवां अजूबा कहा था।
Rajasthan के एकीकरण प्रक्रिया के समय मत्स्य संघ की वार्षिक आय कितनी थी? दोस्तों जो हमारा मत्स्य संघ है उसकी टोटल चारों जिलों की, चारों रियासतों के मिला के वार्षिक आय एक सौ चौरासी लाख रुपए बताई गई थी। रियासतों से संबंधित समस्याओं के समाधान हेतु रियासती विभाग की स्थापना 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को की गई थी। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। इसके अध्यक्ष जो बनाए गए थे वो बनाए गए थे हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल और सचिव वीपी मेनन जी। किस समिति की सिफारिशों के आधार पर शेष बचा हुआ भूभाग यानी कि अजमेर व आबू Rajasthan में सम्मिलित किया गया? तो वो है अली फजल समिति के द्वारा। सत शंकरराव देव समिति की द्वारा मत्स्य संघ का वृत्त Rajasthan में हुआ। और दोस्तों जो हमारी देवनारायण राव समिति थी वो दोस्तों जयपुर संघ का राजधानी बनाई गई थी जब तृतीय चतुर्थ चरण में, तब ये आई थी। किस समिति की सिफारिशों के आधार पर जयपुर को राजधानी बनाया गया? तो दोस्तों देखिए सत्यनारायण राव समिति के आधार पर बनाया गया। अगला है Rajasthan के एकीकरण के प्रथम चरण का नाम मत्स्य संघ के एम मुंशी जी के द्वारा बनाया गया। जोधपुर के वे महाराज जो अपने राज्य का स्वतंत्र अस्तित्व चाहते थे वो हैं महाराजा हनुमान सिंह। इसका हो जाएगा क्या आपका चंद्र प्रकाश चंद्रवीर सिंह। ये बिना देखे दोस्तों आपने इतनी बार क्वेश्चन आ चुका है। एकीकरण के द्वितीय चरण में पूर्वी Rajasthan के प्रधानमंत्री गोकुललाल असावा। पहली सूची को दूसरी सूची से करना है दोस्तों। मत्स्य संघ आपको पता है 18 मार्च को किया गया था, यानी कि चौथा। तो देखिए पहले ही से हमारा आंसर इसको लगा सकते हैं। वैसे मैं आपको बता देता हूँ Rajasthan संघ दूसरा था वो आपका आया था 25 मार्च को, संयुक्त Rajasthan 18 अप्रैल को किया था और वृहत Rajasthan 30 मार्च को किया गया था। ऐसी कौन सी रियासतें थी जिसे तोप की सलामी का अधिकार नहीं था? तो वो थी आपकी शाहपुरा और किशनगढ़। शाहपुरा और किशनगढ़ वो रियासतें थी। संयुक्त Rajasthan के प्रधानमंत्री किसे बनाया गया? गोकुललाल असावा जी को। Rajasthan की रियासतों के एकीकरण के समय जोधपुर राज्य का महाराज कौन था? तो उस समय जोधपुर महाराज थे हनुमान सिंह जी। निम्न में से Rajasthan के एकीकरण के संबंध में कौन सा युग असम्मिलित है, यानी कि सम्मिलित नहीं है? देखिए अलवर भरतपुर ये मत्स्य संघ थे, बिल्कुल सही। झालावाड़ बूंदी बांसवाड़ा डूंगरपुर कोटा प्रतापगढ़ किशनगढ़ टोंक शाहपुरा व कुशलगढ़ Rajasthan संघ थे, बिल्कुल सही उत्तर है। Rajasthan संघ जो दूसरे चरण में उदयपुर को मिलाकर संयुक्त Rajasthan बनाया गया, यानी कि ये उत्तर हमारा बिल्कुल गलत है। सम्मिलित करना है वर्ष ये दोस्तों हमारा रिपीट जो लास्ट क्लास थी उसमें भी सेम क्वेश्चन आ चुका है पहले ही। Rajasthan सेवा संघ की स्थापना 1919 ईस्वी में की गई थी। उसके बाद आपका मारवाड़ हितकारिणी सभा, इसका दोस्तों हो जाएगा आपका 1923, अखिल भारतीय देशी परिषद 1927 और नरेंद्र मंडल 1921। Rajasthan संभाग है किस राज्य के नरेश ने सर्वप्रथम भारत में हस्ताक्षर किए? वो है बीकानेर। Rajasthan के एकीकरण की प्रक्रिया के दौरान राज्य की राजधानी के मुद्दे को सुलझाने हेतु किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था जिसके द्वारा वो सारे मसले जो सुलझाए गए थे? वो हैं आपके बी आर पटेल।
विशाल Rajasthan राज्य की राजधानी स्थापना के समय इसकी राजधानी क्या थी? जब दोस्तों हमारा विशाल यानी कि वृहत्तर, उस समय राजधानी कौन सी बनाई गई थी? जयपुर। अगला है मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री दोस्तों हो जाएगा हमारा शोभाराम जी कुमावत। Rajasthan के एकीकरण से पूर्व कुल रियासत है उन्नीस ठिकाने तीन। गलत कथन क्या है? Rajasthan की सबसे प्राचीन रियासत मेवाड़ बिल्कुल सही, सबसे छोटी रियासत धौलपुर, सबसे नवीन रियासत झालावाड़ और सबसे बड़ा क्षेत्रफल जोधपुर का। तो दोस्तों सबसे छोटी रियासत धौलपुर नहीं थी, वो थी शाहपुरा। अभी जो सबसे छोटा जिला है वो धौलपुर है, मगर उस समय जो रियासत थी शाहपुरा वो सबसे छोटी रियासत थी जनसंख्या के आधार पर भी और क्षेत्रफल के आधार पर भी। वे कौन सी दो रियासतें थी जो पाकिस्तान में मिलना चाहती थी? तो दोस्तों दो रियासतें थी, टोंकपुर और जोधपुर। टोंक तो दोस्तों मुस्लिम रियासत थी पूरी और जोधपुर पाकिस्तान के बहुत पास थी, इसलिए वो पाकिस्तान में शामिल होना चाहती थी। सर्वप्रथम किसने उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में Rajasthan की रियासतों के समूहकरण व एकीकरण के प्रश्नों को उठाया? तो वो थे दोस्तों लॉर्ड लिनलिथगो, जिन्होंने उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में ही Rajasthan की रियासतों के समूहीकरण व एकीकरण के प्रश्न को उठा दिया था। अगला है सर्वप्रथम किस भारत की रियासतों के विलय के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल ने रियासती विभाग का गठन किया। इसके जो सचिव बना गए थे वो कौन थे? वीपी मेनन। ये भी हो चुका है दोस्तों क्वेश्चन हमारा। मत्स्य संघ का उद्घाटन 18 मार्च 1948, 1 नवंबर 1956 से पहले Rajasthan राज्य के प्रमुख नेता कौन थे? जो सबसे ऊंचा पद यानी कि कहना चाहते हैं सबसे ऊंचा पद कौन सा था? तो राज प्रमुख का पद सबसे ऊंचा माना जाता था 1 नवंबर 1956 से पहले। रियासतों से संबंधित विभाग की स्थापना 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को की गई थी, रियासती विभाग की स्थापना। अगला है Rajasthan के अंतिम राज प्रमुख कौन बनाए गए थे? दोस्तों Rajasthan के अंतिम महाराज प्रमुख और एकमात्र महाराज प्रमुख थे महाराज भूपाल सिंह, जो कि मेवाड़ के थे। उदयपुर रियासत का Rajasthan में गठन तृतीय चरण में किया गया 18 अप्रैल 1948 को। शंकर राय देव कमेटी की शंकर राय देव समिति की सिफारिश पर कौन सा संघ बनाया गया? संयुक्त बृहत्तर Rajasthan, जिसमें कि बृहत्तर Rajasthan में मत्स्य संघ को शामिल कर लिया गया था। अगला है शंकर राव देव समिति का गठन धौलपुर एवं भरतपुर राज्यों की जनता की इस बात के लिए हुआ था कि वे Rajasthan अथवा उत्तर प्रदेश में किसमें मिलना चाहते हैं। इस समिति के अध्यक्ष सहित कितने सदस्य थे? टोटल तीन सदस्य थे इसमें। Rajasthan एकीकरण में भरतपुर धौलपुर रियासतों पर जनता की राय जानने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया। उस कमेटी का नाम, उस समिति में कौन सम्मिलित नहीं था, एक ऐसा व्यक्ति का नाम बताना है। तो शंकर राय देव जी उस समिति में शामिल थे, प्रभु दयाल जी भी शामिल थे और आर एस सैनी भी शामिल थे, मगर आर के सिद्धवा उस कमेटी में शामिल नहीं थे। मत्स्य संघ के अंतर्गत कौन सा था? अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। राज प्रमुख के पद को राज्यपाल का पद कर दिया गया कब? उन्नीस सौ छप्पन में, जब Rajasthan का एकीकरण पूर्ण हो गया तो जो राज्यपाल का राज्य प्रमुख का मेन पद होता था उसे बदलकर राज्यपाल कर दिया गया। अगला है व्रत Rajasthan के प्रधानमंत्री कौन थे? हीरालाल शास्त्री, गोकुल भाई भट्ट, के एम मुंशी या माणिकलाल वर्मा। तो व्रत Rajasthan जो कि चौथा चरण था उसके प्रधानमंत्री बनाया गया था हीरालाल जी शास्त्री को।
व्रत Rajasthan के प्रधानमंत्री कौन थे दोस्तों? Hiralal ji Shastri. Same question again repeat हुआ है। Rajasthan एकीकरण के सप्तम चरण में अजमेर व आबू को मिलाया गया। किस प्रदेश के विशाल Rajasthan में सम्मिलित होने से संयुक्त विशाल Rajasthan का नामकरण हुआ? वो था दोस्तों मत्स्य संघ। मत्स्य संघ का प्रशासन Rajasthan को स्थानांतरित करने का निर्णय लिया गया 1948 ईस्वी में। Rajasthan संघ का निर्माण 25 मार्च 1948 को हुआ। इसमें राज प्रमुख किसे बनाया गया? यानी ये द्वितीय चरण है। इसमें जो राज प्रमुख बनाया गया था दोस्तों, यहाँ पे आपकी रियासत में मैं बताऊँ आपको, कोटा, बूंदी, झालावाड़, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, इसके अलावा टोंक, किशनगढ़ और शाहपुरा रियासत, और इसके अलावा जो आपका बांसवाड़ा का कुशलगढ़ ठिकाना था वो जुड़ा गया था। तो यहाँ दोस्तों कोटा के जो महाराज थे उन्हें राजप्रमुख का पद दिया गया, वो थे हमारे भीम सिंह जी। अजमेर का Rajasthan में विलय हुआ उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। टोडगढ़ को Rajasthan में उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में ही शामिल किया गया था। मत्स्य संघ का Rajasthan में विलय कब किया गया? मत्स्य संघ दोस्तों उन्नीस सौ अड़तालीस में आया। 25 मार्च 1948 को गठित संयुक्त Rajasthan का प्रधानमंत्री गोकुललाल रासावत।